स्कॉलरशिप का फॉर्म फिलअप कर रहे हैं, digilocker वेरीफाइड नहीं हो रहा है। digilocker वेरीफाइड करने के लिए हम जब उस ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो कुछ ऐसा एरर दिखाई देता है। तो बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं है। मैं एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा जिससे एक बार में digilocker वेरीफाइड हो जाएगा और ये एरर हट जाएगा। तो मैं आपको बता दूं, यदि आप स्कॉलरशिप का फॉर्म फिलअप कर रहे हैं तो आप मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि स्कॉलरशिप में मैं आपके लास्ट तक हेल्प करने वाला हूं और मैं अपने सारे वीडियो पब्लिक नहीं करता हूं, तो मेरे वो वीडियो वही देख सकते हैं जिसने मेरा चैनल सब्सक्राइब किया हो। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फालतू के चैनल सब्सक्राइब करने से अच्छा है मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। टेक्निकल में मैं आपको बहुत आगे तक ले जाऊंगा, वो वो ट्रिक मैं आपको सिखाऊंगा जो ट्रिक आज तक किसी ने सोचा नहीं होगा कि क्या ऐसे भी हो सकता है। तो नई नई ट्रिक सीखने के लिए आप मेरे इस YouTube channel को सब्सक्राइब कर लीजिए। अब मैं बताऊंगा digilocker को वेरीफाइड कैसे करना है। तो सबसे पहले इस digilocker Verification वाली जो बटन बनी है इस बटन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद ऊपर ऑप्शन दिया है click here to verify DigiLocker, यहाँ पर आप क्लिक कर दीजिएगा। इसके बाद ओके कर देंगे। यहाँ ओके वाली बटन दिखाई दे रही। थोड़ी देर प्रोसेसिंग के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा। इसके बाद आधार वाला ऑप्शन ले लेंगे। ध्यान से समझिएगा स्टेप बाय स्टेप आपको करना क्या है। इसके बाद यहाँ पर आप आधार नंबर डाल दीजिएगा। स्टूडेंट का आधार नंबर डाला जाएगा। जो भी आधार नंबर होगा वो अच्छे से फिल कीजिएगा, गलत ना कीजिएगा, क्योंकि इसके बाद आपको सही करने का ऑप्शन नहीं मिलेगा। फिर आप गलत नंबर पे ओटीपी जाएगी, आप परेशान हो जाएंगे। इसके बाद यहाँ नीचे नेक्स्ट वाली बटन दिखाई दे रही है, इन नेक्स्ट वाली बटन पर क्लिक करेंगे, ऐसा एरर दिखेगा। तो आप सीधे सेटिंग पर चले जाइएगा, क्रोम के सेटिंग पर जाएंगे। क्रोम में आपको ये करना है, ध्यान से समझिए। यदि आपका digilocker वेरीफाइड नहीं हो रहा है तो आप क्रोम में करेंगे। इसके बाद में आपको यहाँ पर साइड में एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी वाला ऑप्शन। इस ऑप्शन पर आप चले जाएंगे जो आपको ये प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा है। इसके बाद में यहाँ पर आपको दिख रहा है clear browsing data. Clear browsing data वाले ऑप्शन पर आप क्लिक कर देंगे और ऊपर आप यहाँ पर टाइम रेंज जो दी है यहाँ से आप ऑल टाइम ले लीजिएगा और सीधे क्लियर डाटा वाली बटन पर क्लिक कर देंगे। ध्यान से समझिए, ऑल टाइम लेके सीधे क्लियर डाटा वाली बटन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद में आप जिस विंडो पर थे जहां पर एरर आया था उस विंडो पर वापस चले जाएंगे और रिफ्रेश वाली बटन पर क्लिक करेंगे या आप F5 keyboard में प्रेस कर देंगे तो विंडो रिफ्रेश हो जाएगी। उसके बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपको दिखाई देने लगेगा। फिर आपके रजिस्टर्ड मोबाइल पर ओटीपी गया होगा जो आप यहां पर डालेंगे। रजिस्टर्ड मोबाइल मतलब जो आधार में मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होगा उस मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाएगा। बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप आप ध्यान से समझिएगा। और आपको मैं बता दूं, यदि आपको टेक्निकल में बहुत आगे तक जाना है तो मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बहुत ट्रिक सिखा दूंगा भाई।
इसके बाद ओटीपी डाल के आप सबमिट कर दो। यहाँ पर जैसे आप सबमिट करेंगे थोड़ी देर प्रोसेसिंग होगी, उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि आपको एक पिन बनाने के लिए बोलेगा। जो भी आप पिन यदि पहले से digilocker बना है तो आपका पिन बना होगा, यदि नहीं बना है पहले से तो आप यहाँ पर कोई भी सिक्स डिजिट का पिन बना लेंगे और यहाँ पर इस तरीके से सबमिट कर दीजिएगा। पिन बनाकर जब आप सबमिट करेंगे तो आपका पिन वहां रजिस्टर्ड हो जाएगा। इसके बाद में नीचे अलाउ वाली बटन दिख रही है, इस अलाउ वाली बटन पर क्लिक कर देंगे। जैसे आप अलाउ वाली बटन पर क्लिक करेंगे थोड़ी देर प्रोसेसिंग होगी और प्रोसेसिंग होने के बाद आपकी पूरी डिटेल्स को ओपन कर देगा। कुछ लोगों के कमेंट आए थे सर फोटो डाउनलोड नहीं हो रही है, फोटो कैसे डाउनलोड करेंगे, तो इससे रिलेटेड भी वीडियो मैंने अपने इस यूट्यूब चैनल में पोस्ट किया है। वो वीडियो आप चैनल को सब्सक्राइब करके देख सकते हैं, क्योंकि मैं अपने सारे वीडियो पब्लिक नहीं करता हूं, आपको पता है, इसलिए जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वो वाला वीडियो देख लो जिससे आप इसमें फोटो को डाउनलोड कर सको। इसके बाद में आप यहाँ वेरीफाई वाली बटन देख रहे हैं, इस वेरीफाई वाली बटन पर आप क्लिक कर दीजिएगा। जैसे आप वेरीफाई वाली बटन पर क्लिक करेंगे आप देख पा रहे हैं कि आपका digilocker वेरीफाइड हो गया है। तो इसी तरीके से मैं सारे वीडियो बनाता हूं। टेक्निकल में मैं बहुत सारी ट्रिक आप लोगों को बताता रहता हूं और पहले भी मैंने जो पिछले साल भी स्कॉलरशिप में स्टूडेंट की हेल्प किया था, कुछ बच्चों की स्कॉलरशिप नहीं आई थी, उनको कौन सा डॉक्यूमेंट्स कहाँ जाकर जमा करना है वो मैंने उनको बताया था और उसके बाद उनकी स्कॉलरशिप आ गई थी। तो इस बार भी यदि आप लोग स्कॉलरशिप का फॉर्म फिलअप कर रहे हैं तो आप मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरे इस इंस्टा आईडी को फॉलो करके मैसेज करेंगे तो मैं आपके मैसेज का रिप्लाई करूंगा। टेक्निकल में कोई भी परेशानी हो आप मेरे इस इंस्टा आईडी को फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं या आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं और मैं आपकी हेल्प करूंगा, आपको बताऊंगा कि कौन सा डॉक्यूमेंट्स कहां जाकर जमा करना है यदि आपके स्कॉलरशिप स्टेटस में एरर आ रहा है। और वीडियो को भाई लाइक जरूर कर दिया करो जिससे यूट्यूब उस वीडियो को और लोगों तक पहुंचा सके तो और लोगों का भी फायदा हो सके। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए best of luck, good bye, धन्यवाद, जय हिंद।